Hello friend, welcome my channel. Friend, आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत डिजाइनर ब्लाउज की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी बैक नेक की। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कटिंग कर ली हुई है फ्रेंड, मैंने लंबाई ले ली हुई है साढ़े पंद्रह इंच और इसके बाद जो है फ्रेंड शोल्डर मैंने ले ली हुई है साढ़े पाँच इंच, आर्म होल छः इंच और आर्म होल की गोलाई मैंने डेढ़ इंच पे दे दी हूँ और नेक मैंने ली हूँ ढाई इंच पे फ्रेंड, देख सकते हो आप इस तरीके से। और नेक की लंबाई मैं यहाँ पे ली हूँ फ्रेंड साढ़े दस इंच, इस तरीके से फ्रेंड देख सकते हो आप। और इसके बाद जो है फ्रेंड मैं यहाँ पे जो नेक के लिए नेक पे जो डिज़ाइन करूँगी फ्रेंड उसके लिए मैं यहाँ पे मार्किंग कर ली हूँ इस तरीके से। इस तरीके से फ्रेंड देख सकते हो आप, ये मैं नेक पे डिज़ाइन बनाऊँगी। और इसके बाद जो है फ्रेंड बैक साइड की प्लेट डालेंगे चार इंच पे, देख सकते हो आप, और एक इंच पे ये प्लेट डलती है, दोनों तरफ से हाफ हाफ इंच ले लें। और इसकी लंबाई है फ्रेंड साढ़े चार इंच। और इसके बाद जो है फ्रेंड इसे रखते हैं साइड और नेक बनाने के लिए बुकरम की कटिंग कर लेते हैं फ्रेंड, इस तरीके से देख सकते हो आप। तो यहाँ पे फ्रेंड मैंने बुकरम को डबल फोल्ड कर ली हुई है और यहाँ पे नेक मैंने ढाई इंच पे नेक के लिए ले ली हूँ और नेक की लंबाई में यहाँ पे फ्रेंड साढ़े दस इंच ले ले रही हूँ, देख सकते हो आप इस तरीके से। और नीचे से मैं यहाँ पे फ्रेंड तीन इंच लूँगी, देख सकते हो आप। और इस तरीके से जो है फ्रेंड बॉक्स बना लेंगे। मैं आपको बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगी ताकि आपको एक बार में ही समझ में आ जाए फ्रेंड आसानी से। और इस तरीके से हमें हल्के तिरछे में इंची टेप को रखते हुए ना लाइन ड्रॉ कर लेनी है, देख सकते हो फ्रेंड आप। और इसके बाद हमें बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है ऊपर की नेक तक इस तरीके से फ्रेंड। तो ये मैं यहाँ पे नेक पे डिजाइन करूँगी। इसके बाद जो है फ्रेंड नीचे से ना हमें एक एक इंच मार्जिन ले लेनी है इस तरीके से पूरे नेक से और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे कटिंग कर लूँगी फ्रेंड। तो बुकरम से अगर आप नेक जो है फ्रेंड अपनी सेट करते हो ना तो अच्छी फिनिशिंग आती है। तो यहाँ पे मैंने कटिंग कर ली हूँ फ्रेंड। और इसके बाद जो है फ्रेंड यहाँ पे ना मैं पहले मेन फैब्रिक को नीचे रख दी हूँ और इसके बाद जो है फ्रेंड लाइनिंग की फैब्रिक ऊपर रख दी हुई है। और इसके बाद जो है फ्रेंड जैसा कि हमारी नेक मैंने लाइन ड्रॉ की हुई थी ना ब्लाउज की फैब्रिक पे भी वैसे ही मैं लाइन ड्रॉ अच्छे से कर ले रही हूँ ताकि हमारी जो नेक है फ्रेंड ऊपर नीचे ना हो। और इसके बाद हमें अच्छे से सेट कर लेनी है, पिन अप कर लेनी है इस तरीके से। और प्रेस भी कर ले फ्रेंड, प्रेस करने से ना ये अच्छे से चिपक जाती है, सेट हो जाती है। और इसके बाद जो है फ्रेंड हमें नेक पे सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से, देख सकते हो आप। अंदर की नेक पे ना हमें सिलाई लगानी है इस तरीके से, बुकरम की कॉर्नर पे फ्रेंड देख सकते हो आप इस तरीके से। ऐसे करने से ना फटाफट हो भी जाता है फ्रेंड और अच्छी फिनिशिंग भी आती है।
तो इस तरीके से ना हमें सिलाई लगा लेनी है, देख सकते हो आप। अब जो भी बीच की एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना इसे कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। तो पूरे को कटिंग करके निकाल देंगे फ्रेंड। और इसके बाद छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे पूरे नेक पे, ताकि नेक पे हमारी अच्छी फिनिशिंग आए। इस तरीके से इसमें छोटे छोटे कट लगा लें। तो देख सकते हो फ्रेंड, मैं इस तरीके से ना इस पर कट लगा ली हूँ। और इसके बाद जो है फ्रेंड पिन को निकालते हुए इसे पलट देंगे अंदर की तरफ। तो हमें इस तरीके से पलट देनी है अंदर के साइड। और इसके बाद जो है फ्रेंड अच्छे से इसे सेट कर लें या फिर आप प्रेस कर लें फ्रेंड। प्रेस करने से ना ये अच्छे से बिल्कुल फिनिशिंग सेट हो जाएगी। और इसके बाद जो है फ्रेंड ऊपर से सिलाई लगा लें, क्योंकि कई कई फैब्रिक ऐसी होती है फ्रेंड कि बहुत ही खिसकती रहती है। तो वैसी फैब्रिक पे ना आप प्रेस कर लोगे तो अच्छे से सेट हो जाती है। और इसके बाद जो है फ्रेंड ऊपर से सिलाई लगा के ना हमें इस पर फिनिशिंग दे देनी है ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए हमारी नेक। तो मैं यहाँ पे अच्छे से सिलाई लगा ले रही हूँ, देख सकते हो आप। और इसके बाद जो है तो इस तरीके से हमारी नेक फ्रेंड देख सकते हो आप रेडी हो गई है। और इसके बाद जो है फ्रेंड जो नेक पे डिज़ाइन में बनाऊंगी उसके लिए ना हमें इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लेनी है दोनों तरफ से, देख सकते हो आप। और ये मैं छत्तीस साइज की ब्लाउज बनाए बना रही हूँ फ्रेंड। और इसके बाद जो है फ्रेंड जो मैं नेक पे डिज़ाइन दूंगी ना उसके लिए मैंने यहाँ पे तीन इंच चौड़ी पट्टी की कटिंग कर ली हूँ इस तरीके से। और इसके बाद जो है फ्रेंड इसे जॉइंट कर लेंगे क्योंकि हमें पूरी पट्टी चाहिए फ्रेंड। तो इस तरीके से मैं इसमें जॉइंट कर ले रही हूँ। और जॉइंट करने के बाद जो है फ्रेंड इसमें सिलाई लगा लेंगे, इसे फोल्ड करते हुए इस तरीके से फोल्ड करते हुए फ्रेंड सिलाई लगाते हुए ना इसे पलट लेंगे, चौड़ी में इसे बेल्ट बना लेंगे फ्रेंड इस तरीके से, देख सकते हो आप। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली हूँ और इसे अब मैं सीधा कर ले रही हूँ फ्रेंड। और सीधा करने के बाद इसे प्रेस कर लेंगे ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए। तो मैं यहाँ पे प्रेस कर ली हूँ फ्रेंड। और इसके बाद जो है फ्रेंड इस पर डिज़ाइन बनाएंगे इस तरीके से। हाफ इंच नीचे की तरफ फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई बिल्कुल बीच में रहनी चाहिए फ्रेंड। हाफ इंच ऊपर की तरफ फोल्ड करेंगे, फिर से हमें हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ना इसी तरीके से पूरी बना लेनी है फील फ्रेंड। इस तरीके से ऊपर के साइड हमें हाफ इंच फोल्ड करनी है, फिर नीचे के साइड हाफ इंच फोल्ड करनी है। इसी तरीके से करते हुए ना पूरे पे हमें जो है फ्रेंड फील बना लेनी है, डिज़ाइन अपनी बना लेनी है फ्रेंड। इसी तरीके से हाफ इंच से एक इंच आपको इस तरीके से फोल्ड करते हुए ना पूरे पे फील बना लेनी है। और जो सिलाई है फ्रेंड वो बिल्कुल बीच में आनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें आप। इस तरीके से पूरे पे जो है फ्रेंड हमें डिज़ाइन बना लेनी है इसी तरीके से, देख सकते हो आप। यहाँ पे मैंने फ्रेंड हाफ से हाफ इंच से लेके एक इंच तक यहाँ पे फोल्ड मैं कर रही हूँ अंदर के साइड, इस तरीके से देख सकते हो आप।
तो इसी तरीके से मैं पूरे में जो है फ्रेंड सिलाई लगा लूँगी। तो मैंने यहाँ पे पूरे में जो है फ्रेंड बना ली हूँ और इसके बाद जो है फ्रेंड मैंने यहाँ पे फिटिंग की जितनी हमारी है फ्रेंड उतना पे मार्क कर ली हूँ। जैसा कि मैं ये थर्टी सिक्स साइज़ की ब्लाउज बना रही हूँ, छत्तीस साइज़ की, तो मैंने यहाँ पे नौ इंच पे सीधी लाइन ड्रॉ कर ली हूँ और वहीं से मैं यहाँ पे ये इसे अटैच करूँगी फ्रेंड इस तरीके से, देख सकते हो आप। जैसा कि मैंने ये डिज़ाइन रखी हुई थी फ्रेंड नेक की, वैसे ही मैं इस पर अटैच भी कर ले रही हूँ, देख सकते हो आप। और जो सिलाई है फ्रेंड वो बिल्कुल सेंटर में बीच में आनी चाहिए, फील के बीच में सिलाई आनी चाहिए फ्रेंड, देख सकते हो आप। और जैसा मैं लाइन ड्रॉ की हुई थी ना दोनों साइड में, वैसे ही मैं इस पर सिलाई लगा ले रही हूँ। और बिल्कुल नौ इंच तक चेस्ट हमारी छत्तीस साइज है फ्रेंड, तो मैंने यहाँ पे नौ इंच फिटिंग के निशान तक ही फील को रखी हूँ फ्रेंड, इस तरीके से देख सकते हो आप। तो ये मैं सिलाई लगा ली हूँ फ्रेंड और ऊपर की नेक पे ना मैंने लेस लगा ली हुई है पतले में। और इसके बाद जो है फ्रेंड इस तरीके से ना दोनों साइड की साइड को हमें पकड़ते हुए इस तरीके से बीच में जो है फ्रेंड सुई से ना हमें सिलाई लगा लेनी है। और इसके बाद जो है फ्रेंड मैं यहाँ पे मोती अटैच कर रही हूँ गोल्डन कलर की छोटे साइज में, देख सकते हो आप। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग छोटा या फिर बड़ा जैसा भी आप मोती अटैच करना चाहते हो फ्रेंड वैसा इस पर अटैच कर सकते हो, बहुत ही प्यारी लुक आती है फ्रेंड। तो इसी तरीके से मैं पूरे नेक पे जो है फ्रेंड अटैच कर लूँगी, देख सकते हो आप। इस तरीके से ना हमें दोनों साइड को पकड़ते हुए बिल्कुल एक में चिपकाते हुए सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड इस तरीके से। एक और मैं आपको बना के दिखा दे रही हूँ फ्रेंड, देख सकते हो आप। दोनों को हमें पकड़ लेनी है और सिलाई लगाते हुए गांठें बांध लेनी है इस तरीके से। तो अच्छे से आप इसे तीन से चार बार ना अच्छे से सेट कर ले ताकि ये खुले ना फ्रेंड। और इसके बाद देख सकते हो आप मैंने यहाँ पे बिल्कुल फिटिंग के निशान तक ही फ्रेंड इसे जॉइंट की हूँ। और इसके बाद जो है फ्रेंड ये हमारी ब्लाउज रेडी हो गई है। अब इस पर मैं प्लेट डाल दूँगी बैक साइड की इस तरीके से, जैसा कि मैं मार्क कर रही करी हुई थी फ्रेंड उसी पे हमें इस पर प्लेट डाल देनी है। और प्लेट डालने के बाद मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ फ्रेंड। तो आपको ये मेरी डिजाइनर ब्लाउज कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें फैमिली और फ्रेंड के साथ। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.